हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं miscellaneous exercise on chapter number first का क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं क्या है। Let function f such that whole number to whole number, मतलब जो हमारे पास डोमेन है वो भी होल नंबर है, को डोमेन है वो भी होल नंबर आनी चाहिए। Be defined as function f of n is equal to n minus one. अब पहले जो क्वेश्चन थे उसमें बच्चों हमें एफ ऑफ एक्स से फंक्शन गिवन होता था, तो घबराने की जरूरत नहीं है। यहां पे हमें क्या दे दिया, एफ ऑफ एन दे दिया। वो क्या दिया है, एन माइनस वन कब होगा, जब एन is odd. फिर क्या कहा है, f of n is equal to n plus one, ये कब होगा, जब एन इज इवन नंबर हो। Show that f is invertible, तो हमें दिखाना है कि यहां पे ये दोनों फंक्शन हमारे क्या है, इन्वर्टेबल फंक्शन है। आगे के क्वेश्चन को बाद में पढ़ेंगे। अब बच्चों इन्वर्टेबल फंक्शन दिखाने के लिए हमें क्या प्रूव करना होता है कि हमारा फंक्शन वन वन और ऑन टू है, तब हम कह सकते हैं कि फंक्शन हमारा इन्वर्टेबल है। ठीक है, अब आगे चलते हैं। Find the inverse of f, f का इनवर्स फाइंड आउट करना है हमें। Here W is the set of all whole numbers, वो हम बता चुके हैं कि W जो है वो होल नंबर का सेट है। तो दो काम करने हैं हमें, इन्वर्टेबल फंक्शन बताना है इसको और इनवर्स फाइंड आउट करना है। तो चले देखते हैं कैसे करेंगे सॉल्यूशन इसका। सबसे पहले हमें जो फंक्शन दे रखा है एफ ऑफ एन, वो एन माइनस वन रिजल्ट कब देगा, जब एन इज ओड, जब एन की वैल्यू क्या हो, ओड। इस तरीके से लिख लेते हैं। एन प्लस वन रिजल्ट कब देगा, एन इज इवन. तो दो केस लेके चलेंगे यहां पे, एन इज ओड, अगर एन ओड हो तो हमारा फंक्शन क्या होगा, f of n is equal to n minus one. अब इसको वन वन प्रूव करने के लिए हमें क्या करना है, दो डिफरेंट वैल्यूज इसके अंदर पुट करके देखनी पड़ेंगी। तो यहां पे क्या करेंगे हम, let two odd number n one and n two, कोई दो ओड नंबर ले लिए हमने एन वन और एन टू। अब हम वन वन प्रूव कैसे करते हैं बच्चों, अगर हमारे पास f of n one is equal to f of n two हो, मतलब कोई दो वैल्यू पुट करने के बाद रिजल्ट सेम आ रहा हो, तो हमें प्रूव करना होता है कि ये दो वैल्यू जो हमने पुट की है वो कोई अलग वैल्यू नहीं है, एक ही वैल्यू पुट की है। इसका मीनिंग समझो जो ये हम करते हैं, देखो ध्यान से। मान लो आप यहां पे एक एरो डायग्राम बनाते हो, यहां पे एन वन और एन टू वैल्यू आपने पुट कर दी और इनसे रिजल्ट मिल रहा है हमें सेम, मान लो वन मिल रहा है, दोनों का रिजल्ट एक आ रहा है। ठीक है, तो ये तो वन वन नहीं हुआ हमारा, क्योंकि यहां पे क्या है, दो फंक्शंस की एक सिंगल इमेज बन रही है। तो इसको वन वन प्रूव करने के लिए हमने क्या करना होता है कि जो आपने ये एन वन और एन टू वैल्यू पुट की है ना बच्चों, जो डिफरेंट वैल्यू मान के आपने एज्यूम की है, पुट की है, वो हमने दिखानी होती है कि ये दो डिफरेंट वैल्यू नहीं है, ये एक ही वैल्यू है।
क्योंकि एक सिंगल वैल्यू पे ही हमारी सिंगल इमेज बन सकती है, तब ये वन वन है। तो देखो क्या करना है, f of n one equal to f of n two है, फंक्शन क्या है हमारा एन माइनस वन, यहां पे पुट करते हैं तो n one minus one is equal to n two minus one, minus one से माइनस वन कट गया तो n one is equal to क्या आ गया एन टू। तो यही तो बात होगी कि एन वन एन टू जो आप डिफरेंट वैल्यू मान के चल रहे थे वो डिफरेंट नहीं है, वो सिंगल वैल्यू है, एक जैसी ही वैल्यू है। तो यहां पे क्या हो गया हमारा ये, so f of n is equal to n minus one is one one, हो गया प्रूव, सिंपल था। दूसरा क्या होता है, हमें इसको हमें ऑन टू भी प्रूव करना है। ऑन टू के लिए हमारा क्या होना चाहिए, f of n is equal to किसके आना चाहिए हमारा, y के इक्वल। वैसे तो f of x equal to y होता है हम जो ऑन टू प्रूव करते हैं, बट यहां पे एन की टर्म में फंक्शन है तो f of n is equal to क्या होना चाहिए, वाई। अब यहां पे हमें फंक्शन क्या दे रखा है, f of n is equal to n minus one, इसको हम रिजल्ट मानेंगे तो y is equal to n minus one, n की वैल्यू निकाल लो, n is equal to क्या हो गया y plus one, आ गई ना n की वैल्यू। इसको हम क्या करेंगे, फंक्शन के अंदर पुट कर देंगे। इसके अंदर हमारे पास फंक्शन था f of n is equal to n minus one, तो f of n is equal to n की जगह y plus one minus one, one से वन कट गया तो f of n is equal to किसके आ गया, y के। यही चीज तो प्रूव करनी थी ऑन टू के लिए, सो it's on to, तो ये ऑन टू फंक्शन भी है। अब ये वन वन भी है ऑन टू भी है, तो हम क्या लिख देंगे, f of n is equal to n minus one is invertible. क्या हो गया, ये इन्वर्टेबल फंक्शन हो गया। ये बात क्लियर हो गई, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब बात आती है इसके इनवर्स फाइंड आउट करने की। इनवर्स कैसे फाइंड आउट करेंगे, बिल्कुल सिंपल है इनवर्स फाइंड आउट करना। हमारे पास फंक्शन क्या दे रखा था, f of n is equal to n minus one, तो यहां पे क्या करेंगे, इसको y मानेंगे, y is equal to n minus one, minus one इस तरफ आएगा, y plus one is equal to n, तो ये हमारा क्या आ गया, y की टर्म में फंक्शन आ गया। तो यहां पे क्या हो जाएगा हमारा f of y is equal to y plus one, this is the inverse. बस सिंपल काम था। तो यहां पे क्या हुआ बच्चों, ध्यान से देखो, जब n की वैल्यू हम क्या पुट कर रहे हैं, ओड वैल्यू पुट कर रहे हैं। यहां पे n की वैल्यू ओड पुट करेंगे तो y की वैल्यू क्या आएगी, हमें इवन वैल्यू मिलेगी, क्योंकि उसमें वन ऐड हो जाएगा। मान लो आपने थ्री पुट किया तो थ्री प्लस वन क्या हो जाएगा हमारे पास, फोर, इवन वैल्यू रिजल्ट आएगा। तो यहां पे क्या लिखेंगे हम, n is odd y is even, मतलब y जब इवन फंक्शन होगा तो हमारे पास y plus one result देगा। ये बात क्लियर होगी, यहां तक कोई दिक्कत नहीं है। अब बात करते हैं हम n is even, दूसरा केस, दो केस लेने ना, n is even, तो हमारे पास फंक्शन क्या होगा, f of n is equal to n plus one. Similarly हम यहां पे क्या करेंगे, let two number, let two even number N one and N two, या फिर कोई और मान सकते हो। चलो हम इसको अब एम वन और एम टू मान लेते हैं। तो यहां पे क्या हो जाएगा बच्चों हमारा f of m one is equal to f of m two होना चाहिए। तो यहां पे क्या हो जाएगा m one plus one is equal to m two plus one, one से वन कट गया तो m one is equal to क्या आ गया एम टू। तो ये भी क्या हो गया हमारा वन वन, वन वन हो गया। अब अब वन वन है तो हम ऑन टू भी देख लेते हैं। ऑन टू में क्या होगा हमारा, हमें फंक्शन क्या दे रखा है यहां पे f of n is equal to n plus one. हमें प्रूव क्या, क्या करना है यहां पे, f of n is equal to हमारा y के इक्वल होना चाहिए, तभी तो हम ऑन टू कह सकते हैं किसी फंक्शन को। तो यहां पे देख लेते हैं हम, तो y is equal to क्या हो जाएगा n plus one, one को इस तरफ लेके आए तो y is y minus one is equal to n हो गया। N की value y minus one put करेंगे फंक्शन में। देखते हैं हमारा फंक्शन क्या है, f n is equal to n plus one, n की जगह हमें y minus one put करना है, तो बच्चों f of n is equal to y minus one plus one cut गया, तो f of n is equal to किसके आ गया y के। तो यहां पे क्या हो जाएगा function f n is invertible, क्योंकि ये क्या है वन वन भी है और ऑन टू भी है। अब हमारा काम क्या रह गया, बस इसका इनवर्स फाइंड आउट करना। तो हमारे पास क्या था function f of n is equal to n plus one, ये y is equal to n plus one, यहां पे y minus one is equal to n, तो यहां पे हमारे पास क्या आ गया f of y is equal to y minus one. अब यहां पे ध्यान से देखो बच्चों, n is even, कौन सा केस लेके चल रहे थे हम, n is even. अगर n की वैल्यू इवन हो तो y की वैल्यू क्या मिलेगी हमें, ओड मिलेगी या नहीं मिलेगी। ध्यान से देखो y minus one is equal to n है, n की वैल्यू कोई भी इवन पुट करो, मान लो टू पुट कर दिया तो y की वैल्यू थ्री आ जाएगी, तो यहां पे क्या आ जाएगा y is odd. अब हमारे पास जो फंक्शन आए हैं f of y inverse function, वो क्या आए हैं y minus one, कब y is odd होगा तब, और पहले केस में क्या आया था y plus one, y is even होगा। यही चीजें तो कंडीशन यहां पे थी n की फॉर्म में। देखो n odd होगा तो n minus one था, यहां पे y odd है तो y minus one है, और n even है तो n plus one result दे रहा है, y even है तो y plus one result दे रहा है। तो यहां पे क्या हो जाएगा, f function f is invertible and inverse of f is f itself.
मतलब जो रिजल्ट यहां पे था वो इनवर्स के बाद भी वही रिजल्ट दे रहा है, तो f का इनवर्स f ही होगा अपने आप में। ये करना था हमें। समझ में आ गई बात, क्लियर है। वन वन ऑन टू से इन्वर्टेबल दिखाना है, फिर इनवर्स हमें चेक करना है कि n की अगर इवन वैल्यू पुट करेंगे तो y की वैल्यू ओड मिलेगी। अगर पहले वाले केस में क्या था हमारे पास, n की वैल्यू हम यहां पे ओड पुट करते हैं तो y की वैल्यू हमें इवन मिलेगी। कोई भी वैल्यू से आप चेक कर सकते हैं। क्लियर हो गया होगा क्वेश्चन, माइंड के अंदर सेट। कोई भी दिक्कत लगे आप मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you students for watching Nexa classes video.